Accounting no problem, मैं आपका स्वागत है, मैं हूं RT Teleprime के इस वीडियो सिरीज के आज के अध्याय में हम आपको बताएंगे Teleprime ने stock items को all तक कैसे करते हैं, साथ ही बताएंगे कि किसी stock item को delete कैसे करते हैं इसके पहले वाली वीडियो में हमने आपको single stock item तथा multiple stock items बनाना सिखाया था इस वीडियो को प्रारंप करने से पहले एक महतपून बात बता दें कि जिस तरह हमने आपको ledgers को alter और delete करना बताया था, पिलकुल वही process stock items के लिए भी है फिर भी हम आपको short में इसे समझा देते हैं अभी हम gateway of tally पर है master's heading के अंतर का दिखाई दे रहे है alter के लिए ए प्रेस करें, यहां से stock item सेलेक्ट करें देखें, list of stock items आ रही है जिस stock item में कुछ changes करना है, उसे select करें यह देखे, stock item alteration screen आ गई है आप जो भी changes करना चाहें, जैसे नाम, group, unit, opening balance तो यहां से कर सकते हैं बस एक बात का ध्यान रखें, जिन stock items में आपने transactions कर लिए होंगे उनकी units change नहीं कर सकते हैं यदि आप किसी stock item को delete करना चाहते हैं यानि स्थाई रूप से हटाना चाहते हैं तो इसी stock item alteration screen पर alter और D एक साथ प्रेस करें ऐसा करते ही delete की छोटी window आएगी यहां पर एक बात ध्यान रखें जिस stock items को लेकर आप कोई transactions कर चुके होंगे वो delete नहीं होगा यानि alter और D प्रेस करने पर भी delete की छोटी window नहीं आएगी यदि आप इस stock item को delete करना चाहते हैं तो end प्रेस करके उसे delete कर सकते हैं हम ऐसा नहीं चाहते इसलिए end प्रेस कर रही हैं अब देखते हैं कि chart of accounts की साहता से आप एक साथ कई stock items में कैसे alteration कर सकते हैं उसके लिए आपको chart of accounts में जाना होगा यहां stock items सेलेक करें अब alter और H प्रेस करें list of multi masters में multi alter सेलेक करें यह देखे list of stock groups आ रही है यहां पर आप दो तरह से alteration कर सकते हैं पहला यदि आप किसी एक stock group में बने stock items में alteration करना चाहते हैं तो उस stock group को सेलेक करें देखे हमने जो stock group सेलेक किया था उसमें जतने भी stock items बने हैं वो और उनकी details दिखाई पड़ रही है यहां से आप जजबी stock item में जो भी जिन जिस करना चाहें कर सकते हैं escape key से हम वापस list of stock groups पर आ गए हैं आई अब देखते हैं दूसरा तरीका इससे आप किसी भी stock group में बने stock items में alteration कर सकते हैं उसके लिए आपको all items सेलेक करना होगा देखे ऐसा करते ही हमारी company में बने सभी stock items वो जिस group में बने हैं उनके नाम और हमने stock items बनाते समय जो भी details दी थी वो दिखाई पड़ रही है यदि आप इन में कुछ पी changes करना चाहें तो कर सकते हैं एक बार आपको फिर याद इला दे यदि आप tally में कहीं भी कुछ भी काम कर रहे हैं और उस दौरान आप master में कुछ भी alteration करना चाहते हैं तो आप अपने काम को बंद किये बिना ही go to पर जाएं यह options आपको यहाँ भी मिलेंगे और आप इनकी सहायता से alteration कर सकते हैं अभी हमने कुछ वीडियो में क्रमशा, stock groups, units और stock items को create करना उनमें alteration करना और उन्हें delete कैसे करते हैं यह बताया इसके बाद वाले वीडियो में हम आपको बताएंगे कि purchase voucher और sales vouchers क्या हैं और उनमें transactions कैसे record किये जाते हैं दोस्तो हम हर वीडियो में कुछ नई बातें detail में समझाते हैं और बाद में उनका short में use करते हैं अगर आप चाहते हैं कि कोई भी उपयोगी बात सीखने से चूट न जाए तो please सभी वीडियो को order में ही देखें